बोलो श्री Prannath प्यारे की जय, बोलो श्री सतगुरु महाराज की जय, पन्ना धाम की जय, सर्व सुंदर साथ की जय। प्रणाम जी सुंदर साथ जी, आप सभी सुंदर साथ जी के धाम हृदय में विराजमान शोभायमान प्राण प्रियतम धाम दुल्हा राज रसिक के नूरी कोमल चरणार बिंद में कोटान कोट प्रणाम जी। Shri Prannath ji Vani 2024 के एक्शन इवेंट में आपका हार्दिक स्वागत है। ये एक्शन इवेंट क्या है, ऐसा क्या एक्शन है जो पहली बार श्री Prannath जी वाणी के श्री Prannath जी वाणी चैनल के इतिहास में पहली बार हो रहा है, तो वो एक्शन, वो सरप्राइज आपको बहुत जल्दी मिलेगा और डॉक्टर प्रवीण और अशोक जी के कर कमलों द्वारा ही मिलेगा। पर उसके लिए यदि सरप्राइज तैयार करने में इतना समय लगा है तो थोड़ा था, थोड़ा सा धैर्य तो सुंदर साथ जी रखना ही पड़ेगा। आइए कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं हम सबकी प्यारी दीप शिखा जी के वाणी गायन से। प्रणाम जी, और वो भी श्री रास से। प्रणाम जी दीप शिखा जी।
सभी को मेरे प्रणाम। अखंड स्वरूपणे अस्थिरकारे शोभा कहु घणवे करीने सने। अखंड स्वरूपणे अस्थिरकारे शोभा कहु घणवे करीने सने। जोई जोई वचन आणु के ओछा वर्णनावे वाणी माहे ते। शोभा श्रृंगार श्यामा जीनो निर्पुंजी। ओ निर्पुंजी। अखंड स्वरूपणे अस्थिरकारे शोभा कहु घणवे करीने सने।
ए शोभा नावे वाणी माहे पण साथ माते कहे वाणी। ग ग ग परे रे रे ग रे सा नि धा प रे सा। हे शोभा नावे वाणी माहे पण साथ माते कहे वाणी। ए लीला साथना रुदमा रमाडवा तमे सबडमा आणी। शोभा श्रृंगार श्यामा जीनो निर्कुंजी। ओ निर्कुंजी। चरण अंगूठा अति भला, चरण अंगूठा अति भला, पासे कोमल अंगलियो सार। ग ग ग प ग रे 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 ग रे सा नि धा प रे सा। चरण अंगूठा अति भला, पासे कोमल अंगलियो सार। रंग तो अति रली या माणु दिसो, नख हीरा टणा जलकार। शोभा श्रृंगार श्यामा जीनो निर्पुंजी। ओ निर्पुंजी। अखंड स्वरूपने अस्थिर करे, शोभा कहो घन वे करीने सने। जी प्रणाम।
प्रणाम जी। सुंदर साथ जी, इतनी छोटी आयु में केवल कॉलेज में पढ़ती हुई हमारी ये बच्ची अति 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 सुंदर बेटा, आपके चरणों में प्रणाम जी। ऐसे ही सेवा में आगे बढ़ते रहें और धनी की मेहर को प्राप्त करते रहें। प्रणाम जी।
प्रणाम प्रणाम।
प्रणाम जी। हमारी सहयोगिता में भी हमने दीप शिखा जी के मुखारबिंद के बहुत सारे किरंतन, उनके कंठ पर जो विशेष मेहर श्री जी की बरसती है उसका आनंद लिया। आइए सुंदर साथ जी, आज ऐसे सुंदर साथ सज कर उत्सव की तरह तैयार बैठे हैं। याद आता है ना कॉलेज के वो दिन जब हम डिग्री लेने के लिए बैठे होते थे और प्राइम मिनिस्टर आते थे और हमें डिग्री देते थे आके, कई बार चीफ मिनिस्टर आते थे। तो हमारे आज हमारे पास भी डॉक्टर प्रवीण और अशोक जी हैं, उनके कर कमलों से जब हमें सहयोगिता में फ्लाइंग कलर्स में पास होने की डिग्री मिलेगी, इस आध्यात्मिक ज्ञान की जब मिलती है ना, तो अंदर कितना आनंद आ जाता है, क्योंकि इतना प्रेम बांटा है सुंदर साथ जी। आपके चरणों में प्रणाम जी, इतनी प्रेम की तरंगे अपनी टीम मीटिंग्स में एक दूसरे को प्रदान करने के लिए। अब हम चलते हैं दुष्यंत भैया की ओर, ओवरऑल व्यू लेते हैं उनसे और डॉक्टर प्रवीण का स्वागत भी उनके मुख से। प्रणाम जी दुष्यंत भैया।
प्रणाम जी सोनिया दीदी। प्राणाधार सुंदर साथ जी, आपके और आपके धाम हृदय में बैठे हुए पूर्ण ब्रह्म अक्षरातीत श्री प्राणनाथ जी के नूरी कोमल चरणों में सादर प्रेम प्रणाम जी। सुंदर साथ जी, महामती श्री प्राणनाथ जी अपने वांगमय स्वरूप श्री Kuljam वाणी के रूप में हमारे सन्मुख विराजमान हैं। ये श्री प्राणनाथ जी की अखंड ब्रह्मवाणी सारे जगत का कल्याण और अपनी अंगनाओं को वापस परम धाम में जागृत करने के लिए आई है। ये वाणी गर्जत माज संसार, खोजी खोज मिटावे अंधार, मूढ़मती न जाने विचार, महामती कहे पुकार पुकार। ये वाणी वर्षों से पुकार कर रही है और आज जिस मंच से गर्जना कर रही है उसका नाम है Shri Prannath ji Vani channel. Shri Prannath ji Vani channel 2020 से ज़ूम, फेसबुक, यूट्यूब आदि के माध्यम से पूज्य श्री राजन स्वामी जी के वाणी टीका को आधार बनाकर वाणी के छिपे गुज रहस्यों को खोलकर सुंदर साथ की जागनी को सुलभ कर रहा है। सुंदर साथ जी चैनल द्वारा ज़ूम पर पूर्व में चर्चनी, फिर श्री मेहर सागर, श्री बीतक साहब, श्री सिंधी वाणी चर्चा और सबसे अछूता विषय श्री कृष्ण त्रिधा लीला चर्चा हुई, जो लगभग छह माह से ज्यादा तक चली। श्री प्राणनाथ जी वाणी चैनल ने अपनी कुछ अभूतपूर्व दुर्लभ अद्वितीय विशेषताओं के कारण वर्तमान में एक असाधारण उपलब्धि को हासिल किया है। उनमें से कुछ बिंदु निम्न प्रकार हैं। प्रथम, पूज्य स्वामी जी के टीका के भावार्थ को श्रीमती सोनिया आशीष जुनेजा जी अपने मुखार बिंद से अत्यंत कोमल हृदय से प्रेम रस में पगे मीठे वचनों से आत्मार्थ और प्रेमार्थ तक ले जाती हैं। ऐसा तो केवल उनके हृदय में बैठे धाम धनी द्वारा ही संभव है।
बिंदु नंबर दो, श्री Prannath जी वाणी चैनल एक ऐसा प्रेम मंदिर है, यहाँ सब विवादों, वादों से ऊपर उठकर हम तुम एक वतन के अपने रूह न दोए के सिद्धांत पर प्रेम की रहनी का अनुभव यहाँ सब सुंदर साथ कर रहे हैं। बिंदु नंबर तीन, वर्षों से हम दो समुदायों, श्री कृष्ण Pranami, श्री निजानंदी में बटकर बैठे थे। ये चैनल ऐसा पहला मंच बना जहाँ दोनों निजनाम निजनाम श्री Krishna जी और निजनाम श्री साहेब जी प्रेम से सुंदर साथ द्वारा बोले गए, जिससे दोनों समुदाय की दूरियाँ घट रही हैं। चतुर्थ बिंदु, वर्तमान में श्री कृष्ण त्रिधा लीला चर्चा पर आधारित प्रश्नोत्तरी को प्रतियोगिता नहीं, अति रोचक सहयोगिता के रूप में बारह टीमों अर्थात बारह जत्थों के द्वारा लगभग 133 सुंदर साथ ने प्रत्यक्ष रूप से खेला, जिसका उद्देश्य श्री कृष्ण स्वरूप में श्री Rajji की ब्रज रास की लीला और उसके गूढ़ रहस्यों को सुंदर साथ के हृदय में रोचक तरह से बैठाना और सहयोगिता की तैयारी की मीटिंगों द्वारा सुंदर साथ में परस्पर ब्रज जैसा प्रेम विकसित करना था, जो पूर्ण सफल होता प्रतीत हो रहा है। पंचम, इस चैनल पर श्री कृष्ण त्रिधा लीला, श्री बीतक साहब, श्री मेहर सागर, श्री सिंधी वाणी की प्रेममयी चर्चा श्रीमती सोनिया जुनेजा जी के मुखारबिंद से सुनकर न केवल सुंदर साथ ने अपार आनंद की अनुभूति की, बल्कि अपने कई विकारों जैसे तामसिक आहार, चाय, लहसुन, प्याज आदि और क्रोध, निंदा पर नियंत्रण करके अपनी रहनी को भी उच्च बनाने का प्रयास किया। षष्ठम बिंदु, इस चैनल ने सुंदर साथ की व्यक्तिगत जागनी यात्रा को उनकी मीठी बत्तियाँ द्वारा मंच प्रदान किया, जिससे सभी को प्रेरणा मिली। यहाँ सुंदर साथ जी के भावों को भी स्थान दिया जाता है, जो नए प्रेरणा के स्रोत बनते हैं। सप्तम बिंदु, चैनल पर समय समय पर पूज्य श्री राजन स्वामी जी, आदरणीय डॉक्टर श्री प्रवीण जी, आदरणीय आचार्य श्री अशोक जी के दर्शन और उनकी चर्चा सुनने का भी सौभाग्य मिलता रहता है। अष्टम और विशेष बिंदु, श्री Prannath जी वाणी चैनल पर अनेक सेवा कारखानों द्वारा अनेक सेवाएँ जैसे साप्ताहिक प्रश्नोत्तरी, आत्मिक रिमाइंडर्स, बीतक क्विजेज, प्रभावी जनों के लिए चर्चा आदि, इन सब उत्कृष्ट सेवाओं को संभव बनाने की शोभा हमारे अनेक अनमोल अग्रगण्य सुंदर साथी जी को है, जिनमें विशेष रूप से श्री कमलेश भाई जी पटेल, श्री प्रवीण भाई जी पटेल, श्रीमती शांता जी, श्रीमती ईशा अस्थाना जी, श्रीमती शिल्पा जी, रूबी जी और अन्य अनेक प्यारे सुंदर साथ जी भी हैं। और विशेष रूप से विभिन्न प्रसंगों, संदर्भों को मनमोहक चित्र बनाकर जीवंत करने वाले हमारे अति प्रिय, अति सेवाभावी थंबनेल बनाने वाले अज्ञात गुप्त सुंदर साथ जी भी हैं। श्री अक्षरातीत प्रियतम से हम सभी की यही विनती है कि श्रीमती सोनिया जी और सभी सेवा के अग्रगण्य साथी जी को श्री Rajji और अधिक बल दें, ताकि हम सब साथ को श्री Prannath जी वाणी चैनल द्वारा इसी तरह अनवरत आनंद मिलता रहे और आत्म जागृति की राह सुलभ हो जाए। श्रीमती सोनिया जी और सभी सेवाभावी सुंदर साथ जी का हृदय से हम सभी जूम परिवार की तरफ से आभार प्रकट करते हैं और कोटि कोटि प्रणाम करते हैं। और हमारे प्रियतम धाम धनी जी का अनंत शुक्राना, श्री सदगुरु महाराज जी का अनंत शुक्राना, जिनकी मेहर से ही यह आनंद सुलभ हो रहा है। जब लग तुम रहो माया में, जिन किन छोड़ो रास जी, पच्चीस पख लीजो धाम के, जो होए धनी को प्रकाश जी। सभी सुंदर साथ जी के चरणों में सादर प्रेम प्रणाम।
प्रणाम जी दुष्यंत भैया, आपके चरणों में प्रणाम जी। आपको कहा गया था कि मेरा नेम माइनस करके बाकी सब कुछ बहुत अच्छा है, पर आपने वो माइनस नहीं किया, उसके लिए मैं आपसे थोड़ा सा नाराज हूँ। प्रणाम जी, आपके चरणों में प्रणाम। आइए चलते हैं सुंदर साथ जी डॉक्टर प्रवीण की ओर, जिनको सुनने के लिए, जिनके वचन सुनने के लिए हम हम हमेशा आतुर रहते हैं, क्योंकि उन्होंने इतनी छोटी उम्र में ही सुंदर साथ जी Gita दर्शनम जैसा ग्रंथ भी लिख डाला। और मैंने तो सुना है जब केवल पांच साल के थे तो श्लोक श्लोक खेला करते थे छोटे बच्चों के साथ भी, होनहार बिरवान के होत चीकने पात, ऐसे हमारे डॉक्टर प्रवीण। आइए सुनते हैं उनके मुखारबिंद से। प्रणाम जी भैया, प्रणाम जी।
प्रणाम जी सुंदर साथ जी। सुंदर साथ जी, Gita के दूसरे अध्याय में अर्जुन भगवान श्री Krishna से पूछते हैं, हे केशव, परमात्मा को प्राप्त हुए स्थिर बुद्धि पुरुष का क्या लक्षण है? वे स्थित प्रज्ञ कैसे बोलते हैं, बैठते हैं, चलते हैं? तब श्री Krishna जी ने उत्तर दिया कि प्रजहाति यदा कामान सर्वाण पार्थ मनोगतान आत्म अन्यवात्मना तुष्ट स्थित प्रज्ञस्तु दोच्यते। अर्थात हे अर्जुन, जो पुरुष मन में स्थित समस्त लौकिक कामनाओं को त्याग कर आत्मा से आत्मा में ही संतुष्ट रहता है, वह उस काल में स्थित प्रज्ञ कहलाता है। और जो दुखों की प्राप्ति होने पर जिसके मन में उद्वेग नहीं होता, सुखों की प्राप्ति में जो सर्वथा निष्प्रह रहता है तथा जिसके राग, भय और क्रोध नष्ट हो गए हैं, ऐसा मुनि स्थित प्रज्ञ कहा जाता है। हम सौभाग्यशाली हैं कि ऐसे ही सद्गुणों से विभूषित, धीर, गंभीर, आधुनिक और आध्यात्मिक दोनों विज्ञान में पारंगत तत्ववेता ब्रह्ममुनि आदरणीय डॉक्टर प्रवीण बत्रा जी के आशीर्वचनों का लाभ पुनः आज हमें श्री कृष्ण त्रिधा लीला के इस विशेष कार्यक्रम में मिलने जा रहा है। डॉक्टर प्रवीण जी का हार्दिक अभिनंदन और उनके चरणों में सादर प्रेम प्रणाम जी।
प्रणाम जी। सुंदर साथ जी, यहाँ तो शब्दों के फूल ही हम अर्पित कर सकते हैं और आपके वो फूल अर्पित करने के लिए हम सब सुंदर साथ की ओर से बहुत बहुत शुक्राना डॉक्टर प्रवीण जी। प्रणाम जी।
प्राणाधार सुंदर साथ जी, आप सभी को मेरा प्रणाम। मैं बार बार सभी सुंदर साथ से निवेदन करता हूँ ये जो अलंकार लगाए जाते हैं, शब्दों की एक गरिमा है। गरिमा के ये शब्द गरिमामयी पुरुषों को ही सुशोभित होते हैं। तो ये जो इतना बृहद परिचय दिया गया है, मैं तो सच्चे हृदय से ये स्वीकार करता हूँ कि इसमें से एक भी विशेषता मेरे हृदय में नहीं है। जितने भी परमहंस हुए, जितने भी ब्रह्म मुनि हुए, हम उनको देखते हैं, उनसे प्रकाश लेते हैं, लेकिन मुझे लगता है कि माया और अज्ञान की इस रात्रि में टिमटिमाते हुए उन तारों को देखा तो जा सकता है, उन्हें, उनसे प्रकाश लिया जा सकता है, लेकिन उनके जैसा बनने का कोई उपाय दिखाई नहीं देता। तो मैं एक सरल साधारण सुंदर साथ हूँ। आप सभी सुंदर साथ से मैं बार बार निवेदन करता हूँ कि मेरा परिचय बस इतना ही रखा जाए, उसी में ही मुझे सुख होगा। आज इस कार्यक्रम में श्री प्राणनाथ जी वाणी चैनल के माध्यम से जो गतिविधियां हो रही हैं, उसका एक जो एक संक्षिप्त रूप में समापन कार्यक्रम यहाँ है। जब गौतम बुद्ध को साक्षात्कार हुआ तो जातक कथाएं कहती हैं कि गौतम बुद्ध मौन हो गए। उन्होंने अपनी आंखें बंद कर ली, उन्होंने अपनी वाणी को विराम दे दिया। स्वर्ग के देवता ये देखते हैं तो उनके मन में बड़ी कौतूहल पैदा होता है। वो विचार करते हैं कि हजारों साल बीतने के बाद कोई एक ऐसा पुरुष होता है जो बुद्धत्व को प्राप्त होता है।
आप बुद्धत्व को प्राप्त हुए, यदि आप कुछ बोलेंगे ही नहीं तो संसार का कल्याण कैसे हो? स्वर्ग के सारे देवता गौतम बुद्ध के सामने आते हैं, उनके सामने हाथ जोड़ करके विनती करते हैं कि भंते आप कुछ बोलिए, आपको जो रस मिला है, आपको जो आनंद मिला है, आपको जो शांति मिली है, संसार के लोग उसको सुनना चाहते हैं, संसार के लोग उसको अनुभव करना चाहते हैं। यदि आप मौन रहेंगे तो संसार उस रस से वंचित हो जाए। श्री जी को भी जब साक्षात्कार होता है, श्री जी को भी जब परम तत्व की अनुभूति होती है, उनके सामने भी यही दुविधा है। वाणी में अनेक ऐसी चौपाइयां हैं कि जब मैं होती बिरहा में तो मुख शब्द मुख कहो न जाए, कि बिरहा की उन गहनतम अवस्थाओं में, उन अनुभूतियों में मुख से एक शब्द भी नहीं निकलता। लेकिन उनके सामने एक सबसे बड़ी चुनौती, सबसे बड़ा कार्य यह भी है कि सबों के सुख कारणे तू जाहिर भई Mohammad, कि तुम्हारी जागनी केवल तुम्हारे लिए नहीं, सबों के सुख कारणे तू जाहिर भई Mohammad. और जब उन्हें इस बात का भान होता है कि जागनी का ये जो रथ है, ये सिरजी, ये अक्षरातीत ने मेरे कंधों पर रखा है, तो वो बोलते हैं, लेकिन एक हृदय में एक दीपक जला है। मेराज ठाकुर के हृदय में एक दीपक जलता है। संसार में चारों तरफ अंधकार है, लेकिन उस दीपक ने ठाना है, सुख शीतल करूं संसार, मैं सारे संसार में सुख को पसार दूं, मैं सारे संसार में शीतलता बरसाऊं। लेकिन एक अकेला दीपक ऐसा नहीं कर सकता। इसीलिए निजानंद संप्रदाय में, निजानंद समाज के अंदर मुकुंद दास जी ने सदगुरु की बहुत सुंदर परिभाषा दी, तुम सतगुरु दीपक भय कियो जो आप समान। यदि पूरे विश्व से अंधकार को मिटाना है तो दीपक के पास केवल एक ही उपाय है कि वो अपने समान अनेक दीपकों को प्रज्वलित कर दे और वो दीपक उस प्रकाश को संसार के कोने-कोने में लेकर के जाएं और चारों तरफ अंधकार हटे और ज्ञान का प्रकाश हो। सुंदर साथ जी, समय बदलता है, जागनी का माध्यम बदलता है। एक समय श्री के साथ सुंदर साथ पन्ना में चिट्ठियां लिखा करते थे और उन चिट्ठियों को देश में, प्रांतों में, जिलों में भेजा जाता था। सभी सुंदर साथ को वाणी का रस पहुंचाया जाता था। आज परिस्थितियां बदली हैं। आज सोशल मीडिया के माध्यम से, यूट्यूब के माध्यम से, फेसबुक के माध्यम से और ज़ूम मीटिंग के माध्यम से हम सभी भी वो एक छोटा सा दीपक बन करके उस महान उद्देश्य में अपनी भूमिका निभा रहे हैं। हम भी इन संसाधनों के माध्यम से श्री जी के उस अमर अखंड संदेश को जन जन तक पहुंचाने में अपना छोटा सा प्रयास कर रहे हैं।
श्री जी ने जब पाती लिखी थी बारह ब्रह्म मुनियों को दिल्ली में, श्री जी उस पाती में लिखते हैं कि तुम्हें लगता है कि तुम बहुत छोटा कार्य कर रहे हो, लेकिन ये कार्य छोटा नहीं है, ये कार्य बहुत बड़ा है। तो मैं आप सभी सुंदर साथ से कहना चाहूंगा कि हमें कई बार लगता है कि हमारे छोटे-छोटे प्रयासों से क्या होगा, लेकिन कोई भी कार्य छोटा नहीं होता। यदि आप Taartam वाणी के इस संदेश को सुंदर साथ तक लेकर के जाते हैं, जो सुंदर साथ हर रोज सुबह एक घंटा दो घंटा बैठ करके चिंतन करता है, मनन करता है, चितवनी करता है, वो घर में जब भी होगा, उसके सामने जब भी द्वंद्व आएगा, जब भी उसके सामने एक ऐसी परिस्थिति आएगी जब उसके, उसके, उसे क्रोध करना होगा, या जब भी उसके सामने कोई ऐसी विषमता आएगी जब उसका ईमान डगमगाएगा, सुबह की स्मरण की बातें उसके हृदय पर चोट करेंगी कि ये मेरे घर की रीत नहीं है, मैं इस संसार से परे हूं, मेरा स्वरूप इस संसार से परे है और मैं उस आनंद के सागर की एक लहर हूं। इस प्रकार जब घर घर में श्री जी का संदेश पहुंचेगा, लोगों में सकारात्मकता जागेगी, घर घर तक श्री जी का ज्ञान जाएगा, लोगों के हृदयों में प्रेम पैदा होगा। और आज निजानंद समाज को ऐसे लोगों की, ऐसे सुंदर साथ की आवश्यकता है जो नकारात्मक से नकारात्मक परिस्थितियों में भी कुछ ना कुछ सकारात्मकता ढूंढ निकाले। आज ऐसे सुंदर साथ की आवश्यकता है जो सबको साथ लेकर के चले। आज ऐसे सुंदर साथ की आवश्यकता है जो पंक्ति में सबसे पीछे खड़े होने को तैयार हैं, लेकिन अपना तन मन और धन सब कुछ श्री जी पर न्यौछावर करने को सदैव तत्पर हैं। तो मैं आप सभी सुंदर साथ के लिए सदैव शुभकामनाएं देता हूं और मेरी श्री जी से यही प्रार्थना है कि धामधनी इस टीम को और इस टीम को भी नहीं, जो भी सुंदर साथ सोशल मीडिया के माध्यम से जागनी कर रहे हैं, कोई व्हाट्सएप ग्रुप चला रहा है, कोई ज़ूम टीवी चला रहा है, कोई यूट्यूब पर है, कोई गा-, वाणी गायन कर रहा है, कोई चर्चा कर रहा है, कोई चर्चनी कर रहा है, सभी सुंदर साथ को धामधनी और अधिक बल दें और अधिक सामर्थ्य दें, ताकि वो अपने तन मन धन से इस पर, इस रास्ते पर चलते चलें। लेकिन एक बात को हम सदैव स्मरण रखें कि सेवा अपने साथ में एक बहुत बड़ी जिम्मेवारी लेकर के आती है। हम जब भी सेवा करें, सेवा दो प्रकार से की जाती है। एक सेवा का भाव है कि मैं सेवा कर रहा हूं, मुझे बहुत खुशी होती है, मुझे बहुत आनंद मिलता है, मैं बहुत गौरवान्वित महसूस करता हूं। हमने सेवा की, हम गौरवान्वित हुए। लेकिन एक दूसरा भाव है जो उससे भी बहुत ज्यादा अमूल्य है। दूसरा भाव क्या है? दूसरा भाव यह है कि धाम धनी अक्षरातीत आपने हमें सेवा का मौका दिया, हम कृतार्थ हुए, हम धन्य हुए।
Ved के अंदर यजुर्वेद हो, ऋग्वेद हो, अथर्ववेद हो, परमात्मा की स्तुति में परमात्मा को अनंत आंखों वाला कहा गया है। सहस्त्र शीर्षा सहस्त्राक्षा सहस्त्रपाद, कि उस परमात्मा की अनंत आंखें हैं, परमात्मा की अनंत भुजाएं हैं, उसके अनंत पांव हैं। इसका अभिप्राय क्या है कि परमात्मा का सामर्थ्य अनंत है, अक्षरातीत के सामर्थ्य अनंत है, अक्षरातीत को किसी की कोई आवश्यकता नहीं। लेकिन जीवन की इस पगडंडी पर, जीवन की इस राह में यदि हमारी झोली में ये सेवा आई तो हम झुक करके इसको स्वीकार करें और सदैव दीनता को अपने हृदय में रखकर इत दोए दिन का लाभ जो लेना, अगर हम यहाँ पर ये जो थोड़ा सा समय हमें जो मिला है, हम गरीबी को धारण करें, विनम्रता को धारण करें, अपने अहम को छोड़ करके अपने तन मन धन से जो भी हमें सृजी ने दिया इस जागनी के कार्य में अपना सहयोग दें। एक बार फिर से सभी टीम के सदस्यों को मेरी हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं। मेरी अक्षरातीत धामधनी से विनती है कि वो आप सभी को और अधिक प्रेम दें, आप सभी को और अधिक सामर्थ्य दें, आप सभी को नए नए विचार दें, आप सभी के हृदय में प्रतिदिन नई उमंग डालें कि हर रोज हजारों नकारात्मकताओं में भी हम एक सकारात्मकता की किरण बन करके खड़े हो जाएं। चारों तरफ से चाहे विषमताओं का अंबार लगा हो, लेकिन हम किसी ना किसी तरह से समता का एक सामर्थ्य बना करके निकलें। मेरी इन शुभकामनाओं के साथ मैं अपनी वाणी को यही विराम दूंगा। आप सभी प्यारे सुंदर साथ के धाम हृदय में विराजमान अक्षरातीत पर ब्रह्म को मेरा thank you.
Pranam ji, doctor Praveen ji, बहुत सुंदर संदेश सभी, हम सभी सेवादारों के लिए कि शुक्र है धनी जी ने इस विषमयी संसार में सेवा के ये सुनहरी पल हमारी झोली में डाले। इसको, इसी संदेश को हमेशा ध्यान में रखते हुए सभी सुंदर साथ सेवा में आगे बढ़ते रहेंगे। और आइए सुंदर साथ जी, अब वो पल आ चुका है जिसका बेसब्री से सभी सुंदर साथ को इंतजार है। तो आइए चलते हैं, इसको डॉक्टर प्रवीण जी और अशोक जी और किरण माता जी इनके कर कमलों द्वारा ही समझिएगा, क्योंकि ऑनलाइन इसी प्रकार संभव है, पर स्वयं ऐसे ही सोचिएगा जैसे हमें उनके हाथों से ही ये प्राप्त हो रहा है। आइए चलते हैं। ये वो सुंदर साथ हैं जो सामने भी नहीं आना चाहते, पर पिछले दो महीने से कड़ी मेहनत के द्वारा उन्होंने ये हम सबके लिए तैयार किया है। आइए सुंदर साथ जी, लो एंड बिहोल्ड।
जी, तो वो एक्शन इवेंट क्या है? श्री Prannath जी वाणी परिवार की ओर से पहली बार ऐसा हुआ कि एक five four three two one zero, बोलो श्री Prannath प्यारे की जय, बोलो श्री सतगुरु महाराज की जय। श्री कृष्ण त्रिधा लीला ई पुस्तक का विमोचन डॉक्टर प्रवीण और अशोक जी और किरण माता जी के कर कमलों द्वारा ही ये समझा जाए और हम सबको ये आज ही प्राप्त होगी। इनको लिखने की सेवा किन्होंने की, इनको बुक में, बुक के रूप में, एक किताब के रूप में, एक ग्रंथ के रूप में बनाने की सेवा किन्होंने की। बहुत सारे सुंदर साथ इस सेवा में शामिल रहे। श्री कृष्ण त्रिधा लीला पहली ई बुक का विमोचन श्री Prannath जी वाणी परिवार की ओर से होने पर हम सब सुंदर साथ को बहुत बहुत बधाई हो। और इसका ना केवल हिंदी में बल्कि गुजराती, नेपाली और इंग्लिश में भी अनुवाद होकर आ चुका है और आज ही सुंदर साथ जी ये लिंक आपके साथ शेयर कर दिया जाएगा और इन बुक्स को गुजराती, नेपाली और इंग्लिश एक हफ्ते में अवेलेबल हो जाएंगी, पर हिंदी आज से ही उपलब्ध है। आप कार्यक्रम के बाद उनको डाउनलोड कर सकते हैं। ये सभी सुंदर साथ के लिए ओपन इनविटेशन है, please go ahead and download it. और हमारे विशेष अतिथियों के लिए श्री Prannath जी वाणी परिवार की ओर से सप्रेम भेंट, जिनमें कि श्री राजन स्वामी जी, जिनके आशीर्वाद के बिना ये संभव ही नहीं हो सकता, क्योंकि श्री राजन स्वामी जी द्वारा किए गए टीके से ही हमारे परिवार का अस्तित्व है। उन्हीं के एक एक शब्द के द्वारा ये मीटिंग चलती है, उसके बिना ये चल ही नहीं सकता सुंदर साथ जी। तो धाम धनी की मेहर, महामती जी की वाणी, स्वामी जी का टीका, और क्या चाहिए। तो हम इन्हीं बुक को खोलकर, इसी किताब को खोलकर सुंदर साथ जी विमोचन करते हैं। आइए इस प्रकार इसको डाउनलोड करेंगे। हम अपनी बुक यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। अभी स्वामी जी की डाउनलोड करके, और ये देखिए डाउनलोड हो रही है। और देखिए कितना सुंदर डिजाइन हमारे सुंदर साथ जी ने तैयार किया, कितनी रातें वो जागे। ये सुंदर साथ जी मैंने देखा है, कितनी रातें जाग जाग कर ये त्रिधा लीला को, पहली लीला ब्रज की लीला, दूसरी लीला प्रतिबिंब की रास, और तीसरी लीला जब वो विष्णुमय हो गए। इस कवर को बनाने में कितने दिन लगे हैं सुंदर साथ जी। ऐसे प्यारे सुंदर साथ के चरणों में जितने प्रणाम किए जाएं उतने कम हैं, जो हमेशा कहते हैं राज श्यामा जी दीदी मेरा नाम मत लीजिए, राज श्यामा जी जो करवाया उन्होंने करवाया।
जैसे जैसे Krishna बड़े होते जा रहे हैं वैसे वैसे उनके अक्षर भी यहाँ बड़े होते गए। अति सुंदर, बहुत सोच के अति सुंदर डिजाइन उन्होंने बनाया। जिस प्रकार ब्रज में जमुना जी के किनारे हम सब सुंदर साथ पनघट पे जाया करते थे, वहां पर मटकी भरकर Krishna जी से लीला किया करते थे, उसको सोचकर बनाया गया। राजन स्वामी जी के चरणों में प्रणाम जी, वो फिजिकली यहाँ प्रेजेंट हो या ना हो, पर हमेशा हमारे साथ एक एक शब्द के थ्रू स्वामी जी हमारे साथ रहते हैं। और ये देखिए श्री कृष्ण त्रिधा लीला की जो लेखन की सेवा की गई, ईशा अस्थाना जी होशियारपुर सुंदर साथ अभी अभी जुड़ी हैं हमारे साथ, और आते ही एक एक वीडियो को दस दस बार सत्तर रातें जागा गया है सुंदर साथ जी इनको लिखने की सेवा करने के लिए। प्रूफ रीडिंग की सेवा कमलेश भाई पटेल हिम्मत नगर सुंदर साथ, एक बार नहीं पांच पांच बार इसकी प्रूफ रीडिंग की गई है सुंदर साथ जी। आप सभी निस्वार्थ अथक निरंतर सेवा भावी सुंदर साथ के चरणों में कोटि कोटि प्रणाम। बस एक बार इनके दर्शन करेंगे बहुत जल्दी से। ये देखिए बहुत सुंदर नक्शे, शुरू करने से पहले जानने योग्य बातें, कितने अध्याय, नौ अध्याय हैं इस पुस्तक में, अवश्य पढ़िएगा, अपने फीडबैक अवश्य दे दीजिएगा। पहला अध्याय खेल में आने का कारण और महाकारण, ये देखिए ये खुद स्केच किया गया है सुंदर साथ जी। और मैंने उनसे पूछा आपने उनका मुख क्यों नहीं बनाया, आप मुखारबिंद सामने के फेस को बना देते। उन्होंने कहा दीदी Krishna जी ही इतने सुंदर रहा रहे होंगे, Rajji की सुंदरता तो कैसी होगी, मैं तो Krishna जी का मुखारबिंद भी नहीं बना सकता, इसलिए मैंने उनका उनके बाल बनाए हैं। ऐसे प्यारे भावों के वो सुंदर साथ, उनके चरणों में जितने प्रणाम किए जाएं उतने कम हैं। ये देखिए अति सुंदर अध्याय दो, और इसी प्रकार ये नौ अध्याय होते होते सभी सुंदर साथ जी जिन्होंने सहयोगिता में पार्टिसिपेट किया है, भाग लिया है, उन सबको अपने नाम के साथ प्राप्त होगी। एक एक का नाम लिखकर सुंदर साथ जी पुस्तक को बनाया गया है, इसीलिए तो इतने दिन लगे हैं इसको बनाने में। एक एक का पर्सनलाइज्ड कॉपी जिन्होंने सहयोगिता में भाग लिया सबको उनकी कस्टमाइज्ड कॉपी प्राप्त हो जाएगी, पर्सनलाइज्ड जिसमें नाम लिखा है। यदि प्रवाही किन्हीं को मिलती है, वो कुछ भी प्रश्न पूछना चाहते हैं तो हमारे फेसबुक पर क्लिकेबल लिंक बनाया गया, हमारे फेसबुक पर भी जाकर वो इसका, इस पे प्रश्न हमें लिख कर दे सकते हैं, यूट्यूब पर जा सकते हैं, या फिर हमारे यूट्यूब, फेसबुक या फिर बाकी जो भी वहां पर लिंक दिए गए हैं उस पे जा सकते हैं। एक किताब हम और खोलने वाले हैं वैसे भी। श्री Prannath जी सेवा परिवार में ईशा स्थाना जी, कमलेश भाई जी और सुंदर साथ जी आभार पत्र भी तैयार किए गए हैं। सबसे पहले हम स्वामी जी का हमने बुक देखी, अभी आभार पत्र हम देखते हैं डॉक्टर प्रवीण जी का। जी बस एक मिनट, इट्स डाउनलोडेड ऑलरेडी, और आइए देखते हैं डॉक्टर प्रवीण जी का आभार पत्र। जी तो बहुत सुंदर, अति सुंदर आभार पत्रों के कितने डिजाइन बनकर आए, एक पूछा गया पर हमें कितने प्राप्त हुए सुंदर साथ जी, आठ प्रकार के आभार पत्र। प्रवीण बत्रा जी, अशोक जी, किरण माता जी के चरणों में कोटि कोटि प्रणाम। आपके अमूल्य समय देकर मीठी प्रेरणादायक चर्चा की प्रेम पूर्ण सेवा के लिए आपका हृदय से आभार। आपका आभार इन शब्दों से किया नहीं जा सकता, मैं जानती हूँ, पर यहाँ पर यहाँ के शब्द ही प्रयोग करने पड़ते हैं सुंदर साथ जी। आइए चलते हैं आगे, इसका थोड़ा सा और जानते हैं। प्रस्तावना, अनुभूमिका और आप सब सुंदर साथ के आभार पत्र आपको कहाँ प्राप्त होंगे, ये देखिए। इनकी प्रतिक्रिया यानी कि इनकी मीठी समीक्षा यानी कि रिव्यूज भी आ चुके हैं। हमारी स्नेहा न्योपाने जी, उन्होंने ने, नेपाली में इनका ट्रांसलेशन भी किया था, उनकी तरफ से नेपाली में, और स्तुति शाह की ओर से, स्तुति शाह जी की ओर से इंग्लिश में, संजीव भाई शाह जी की ओर से गुजराती में, प्रवीण भाई पटेल जी की ओर से गुजराती में इनका बहुत सुंदर समीक्षा भी प्राप्त हो चुकी है। तो आइए आभार पत्र पर भी नजर डाल लेते हैं। ये हमारे सुंदर साथ रहे जिन्होंने अपनी टीमों में अति सुंदर कोई ब्रह्म ज्ञान, कोई समर्पण, कोई चितवन, कोई सेवा, कोई प्रेम, कोई सिंगार, किसी का नाम जागनी, किसी का नाम इश्क, किसी का नाम आनंद, किसी का नाम ईमान, मेहर, रहनी, और फिर से आया ब्रह्म ज्ञान। सुंदर साथ जी 133 सुंदर साथ ने सहयोगिता में भाग लिया। We are so proud of you. आभार पत्र, फॉर एग्जाम्पल ईमान टीम के आभार पत्र आपको ईमान पर क्लिक करके मिलेंगे ताकि आप सुंदर साथ को 133 में ना ढूंढने पड़े। सपोज आप प्रेम टीम के ढूंढना चाहते हैं, प्रेम पर क्लिक कीजिए और यहाँ पर आपको अपनी टीम का आभ, अपना आभार पत्र भी मिलेगा। फॉर एग्जाम्पल यदि हम कमलेश पटेल जी का चाहते हैं तो यहाँ पर क्लिक करके आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैंने क्लिक किया, वो डाउनलोड हो चुका है और अभी मैं उनका आभार पत्र खोल रही हूँ। आई होप वो सामने आ रहा है।
जी, वो सामने शायद नहीं आ रहा है इसके, तो आइए चलते हैं। आप यहाँ से अपनी ई पुस्तक भी डाउनलोड कर सकते हैं। ये ई पुस्तक का यहाँ पर, अ, बना हुआ है आइकन, यहाँ से आप अपनी हर सुंदर साथ का नाम उस ई पुस्तक पर आपको मिलेगा। तो आइए चलते हैं ई बुक सेवा आभार पत्र। ये ई बुक बनाने में किन किन सुंदर साथ ने सेवाएं प्रदान की। श्रीमती ईशा अस्थाना जी, श्री कमलेश भाई पटेल जी, संजीव भाई शाह जी जिन्होंने गुजराती ट्रांसलेट करने में सेवाएं प्रदान की, श्रीमती स्नेहा न्योपाने जी जिन्होंने नेपाली में ट्रांसलेशन की, हमारे गुप्त सुंदर साथ जी ने भी नेपाली में प्रूफ रीडिंग और ट्रांसलेशन की भूमिका निभाई, श्रीमती इंद्रावती उप्रेती जी भी नेपाली भाषा में रही, स्तुति शाह जी और प्राची गांधी जी और हेमंत भाई पटेल जी ने English translation and proof reading में अपनी सेवाएं प्रदान की, अंगना जुनेजा जी ने भी इंग्लिश प्रूफ रीडिंग में अपनी सेवाएं प्रदान की, प्रवीण भाई पटेल जी ने इस पूरे सेवा कारखाना को ओवरऑल बड़ी ही सुंदरता से सफलतापूर्वक हैंडल किया और हमारे गुप्त सुंदर साथ जी ने इसको किताब का आकार दिया। ये पूरी एक मिनी वेबसाइट जैसी हम सब सुंदर साथ की सेवा में तैयार की, ताकि हमें अपने आभार पत्रों को, अपनी ई बुक्स को और इस ई बुक का जो विमोचन होने वाला है उसको सरलता से आज की टेक्नोलॉजी के द्वारा किया जा सके। इन सभी सुंदर साथ के चरणों में प्रणाम। श्री प्राणनाथ जी वाणी ज़ूम परिवार, यूट्यूब परिवार, व्हाट्सएप परिवार, इंस्टाग्राम परिवार, टेलीग्राम परिवार, फेसबुक परिवार, सब सुंदर साथ को हार्दिक बधाई और आपका बहुत बहुत आभार कि आपने इतना प्रेम हम सब पर लुटाया और देश विदेश के भाव आए। उसमें आचार्य अशोक जी ने ज्ञानपीठ की टीम, ज्ञान श्री प्राणनाथ ज्ञानपीठ की टीम लेकर आए, किरण माता जी गुरुकुल की और साथ में कैलाश माता जी और बाकी सभी सुंदर साथ अपने अपने शहरों से देश विदेश से टीम्स लेकर आए। यहाँ गूगल क्विज प्रश्न सेवा, मूक अभिनय सेवा, सूरत की सुरताओं की द्वारा सेवा, वाणी गायनात्मक रिमाइंडर्स, यूट्यूब क्विज और ना जाने कितनी प्रकार की सेवाएं हुई। जिन जिन ने ये सेवाएं की हैं, आप अपना ये आभार पत्र डाउनलोड करना मत भूलिएगा सुंदर साथ जी। और आगे आते हैं हमारे ओवरऑल हेड्स, जिन्होंने इन कारखानों को बहुत प्यार से, बहुत सुंदरता से, बिना एक सुंदर साथ का दिल दुखाए संभाला। ये सबसे बड़ी उपलब्धि रही। श्री कमलेश भाई पटेल जी सहयोगिता के हेड तो रहे ही, ओवरऑल हेड की भूमिका भी बहुत सुंदरता से निभाई। श्री प्रवीण भाई पटेल जी नेटवर्किंग और कोऑर्डिनेशन के हेड रहे और हमारे गुप्त सुंदर साथ जिनके बिना आज की इवेंट ये पॉसिबल नहीं हो सकती थी, डिजाइन एंड एग्जीक्यूशन के हेड रहे। और Shanta Jain ji PR and HR head रही, यानी कि पब्लिक रिलेशंस एंड एचआर हेड। बहुत प्यार, बहुत सारा आभार, बहुत सारा प्यार आप सबके चरणों में। आप सभी आज ही अपने ये गिफ्ट्स अपनी डाउनलोड करके उसको फ्रेम करवा के जैसे आप चाहें रख सकते हैं। अब एक और अभी बाकी है सुंदर साथ जी, एक और सरप्राइज जो सुंदर साथ ने हमारे लिए कर दिखाया है, ये देखिए। हमारी ये किताब अमेज़न किंडल पर उपलब्ध हो चुकी है, इट्स लाइव। यदि आप अमेज़न पर जाएंगे तो इस प्रकार की यदि आप खोजेंगे, ये लिंक भी आपके साथ शेयर कर दिया जाएगा। सुंदर साथ जी, अमेज़न पर पहली ही किताब श्री Prannath जी वाणी की उपलब्ध होने पर सभी सुंदर साथ को बहुत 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 बधाई। हमारे एक छोटे से मंच के लिए, एक बूंद बूंद बराबर मंच के लिए ये बहुत बड़ी उपलब्धि, धाम धनी की मेहर, श्री राजन स्वामी जी के आशीर्वाद और आप सब सुंदर साथ के प्रेम और डॉक्टर प्रवीण, अशोक जी, किरण माता जी, इन सब की शुभकामनाओं से ही आई है। आशा है हम सभी सुंदर साथ और आगे सेवाओं में बढ़ते रहेंगे। And this is only the beginning सुंदर साथ जी, this is not the end. ऐसे ही हाथों में हाथ डाल के आगे बढ़ते रहिए। बहुत बहुत आभार, बहुत सारा प्यार, शब्दों में कभी बयान नहीं किया जा सकता। इस मरुस्थल में, ऑस्ट्रेलिया के इस मरुस्थल में भी जो वर्षा प्रेम की आपने की है, उसके लिए मेरे पास शब्द नहीं है सुंदर साथ जी। बोलो श्री Prannath प्यारे की जय, बोलो श्री सतगुरु महाराज की जय। प्रणाम जी सुंदर साथ जी। आइए अब हम चलते हैं हम सबके प्यारे अशोक जी की ओर। प्रणाम जी अशोक जी, प्रणाम जी। पहले दुष्यंत भैया, फिर अशोक जी। हमारे दुष्यंत भैया अपने शब्दों के फूलों से अशोक जी का स्वागत करेंगे। प्रणाम जी दुष्यंत।
प्रेम प्रणाम, प्रेम प्रणाम सुंदर साथ जी। सुंदर साथ जी, आइए चलते हैं एक और ब्रह्म मुनि जी की ओर। हरिवंश पुराण के भविष्य पर्व में लिखा है, अभावीनो भविष्यन्ति मुनियो ब्रह्म रूपिण उत्पन्ना ये कृतयुगे प्रधान पुरुष आश्रया कथा योगेन त्वान सर्वान पूजशन्ति मानवा यश पूजा प्रभावेन जीव सृष्टि समुद्रा। अर्थात आज से पूर्व जो पहले कभी नहीं आए और भविष्य में भी न आने वाले ब्रह्म मुनि जो उत्तम पुरुष का आश्रय लेंगे, ऐसे कलयुग में प्रकट होंगे और जिनकी अकथ कथा सुनकर कलयुग के मानव उनकी पूजा करेंगे और उनकी पूजा के प्रभाव से जीव सृष्टि का भी उद्धार हो जाएगा।
ऐसे ही ब्रह्म मुनियों में से एक हमारे युवा उद्भट विद्वान आचार्य अशोक जी, जो पूज्य स्वामी जी के सपने पसरसी चौदह भवन के लिए अहर्निश जागनी कार्य में लगे हैं। आदरणीय आचार्य अशोक जी की उपस्थिति ने इस कार्यक्रम को और भी विशेष बना दिया है। आदरणीय आचार्य अशोक जी का हम सब की ओर से हार्दिक अभिनंदन और उनके चरणों में प्रेम प्रणाम जी। प्रणाम जी अशोक जी।
प्रणाम जी अशोक।
सभी सुंदर साथ जी को प्रेम प्रणाम जी। प्राणधार सुंदर साथ जी, जैसा कि अभी थोड़ी देर पहले हमने आदरणीय प्रवीण जी से भी सुना कि ये जितनी भी उपाधियां हैं ना, Rajji ही एकमात्र सभी प्रकार की उपाधि के योग्य हैं। और एक बात जो हम सबको याद रखनी चाहिए, और मैं भी प्रयास कर रहा हूं कि वो बात मेरे हृदय में, मेरे जीवन में भी उतर सके, कि हम बहुत सौभाग्यशाली हैं कि Rajji ने हमें इस सेवा के लायक समझा है। और जो भी थोड़ा बहुत प्रयास हमसे हो रहा है वो भी कर, करवाने वाले Rajji ही हैं। सुंदर साथ जी, आज चूंकि त्रिधा लीला की सहयोगिता और उससे संबंधित जितने भी कार्यक्रम थे, उसका एक तरह से समझ लीजिए कि ये औपचारिक समापन की तरफ हम बढ़ रहे हैं। तो मुझे लगा कि क्यों ना संक्षेप में इस विषय में भी बात की जाए। त्रिधा का अर्थ होता है तीन प्रकार से। ये जो त्रिगुणात्मिका प्रकृति से बनी हुई सृष्टि है, जिसमें तीन लीलाओं की विशेषता बताई गई है। वाणी कहती है कि ये तीन ब्रह्मांड हुए जो अब ऐसी हुई ना होसी कब, इन तीनों में ब्रह्म लीला भई, ब्रज रास और जागनी कही। ब्रह्म लीला को भी तीन भाग में बताया गया, और ब्रह्म लीला का जो पहला भाग है जिसको हम ब्रज लीला कहते हैं, उस ब्रज लीला को भी, ब्रज लीला में लीला करने वाले श्री Krishna जी की लीला को भी हमने तीन अलग-अलग शक्तियों के द्वारा की हुई लीला कहकर त्रिधा लीला का नाम दिया। वैसे तो कथाएं, कहानियां, किस्से पुराणों के माध्यम से पहले के लोग भी जानते आ रहे थे। वर्तमान में भी टीवी सीरियल के माध्यम से Krishna जी की लीला को तो सब जानते हैं, लेकिन किसी को भी ये पता नहीं है कि ब्रह्म लीला क्या है, गोलोकी शक्ति की लीला क्या है और अवतार की लीला क्या है।
धामधनी श्री राज्य की कृपा से हमें जो Taartam वाणी मिली है, ब्रह्म ज्ञान का प्रकाश मिला है, तो आज हम सरलता पूर्वक कह पा रहे हैं कि Krishna Krishna सब कोई कहे पर भेद न जाने कोई, नाम एक विध है सही पर लीला तीन विध हो। मैं आज वो तीन लीलाएं कौन कौन सी है उस विषय में नहीं जा रहा हूं। मुझे ऐसा लगता है कि हम सब सुंदर साथ उस ब्रज लीला के मर्म को समझे कि उस लीला को याद करने का या वाणी के माध्यम से याद कराने का क्या प्रयोजन है। वो प्रयोजन किरंतन की वाणी में, और किरंतन ही नहीं, रास की वाणी में, प्रकाश की वाणी में अनेकों स्थानों पर बताया गया है। जैसे कि वाणी क्या कहती है कि आप डारिया ज्यों पहले फेरे, भी डारियो निसंक फेर जी। ऐसा कहते हुए ब्रज लीला में हम ब्रह्म सृष्टियों ने, जो कि गोपियों के तन में थी, किस तरह से संसार को त्यागने में किस प्रकार की जल्दीबाजी दिखाई थी, किस प्रकार का समर्पण दिखाया था, श्री Krishna जी के अंदर जो Rajji हैं उनके प्रति कैसा प्रेम दिखाया था, उसको बताते हुए कह रहे हैं आप डारियां जो पहले फेरे। किरंतन की वाणी कहती है कि जो देखाई ब्रज रास में यही वतन चाल ब्रह्म श्रेष्ठ। ब्रज और रास में जो प्रेम की रहनी हमने दिखाई, ब्रह्मात्माओं की रहनी वही। तीन की गिनती की बात बताते बताते मैं एक और बात पर प्रकाश डालना चाहूंगा। तीन सृष्टि है, ब्रह्म सृष्टि, ईश्वर सृष्टि और जीव सृष्टि। तीनों सृष्टियों में एक एक गुण की प्रधानता है। इसको सुंदर साथ खुले हृदय से विचार करें तो शायद हम अध्यात्म में या प्रेम के मार्ग में आगे बढ़ पाएंगे। तीन सृष्टि है, तीनों सृष्टि ने एक एक गुण को अपनाया है सामान्य रूप में। जीव सृष्टि कर्मकांड को अपनाती है, जिसको हम बोलचाल में शरीयत भी कहते हैं वाणी के भाषा में। ईश्वरीय सृष्टि ज्ञान को अपनाती है, ज्ञान की प्रधानता होती है, और ब्रह्मात्माएं प्रेम लक्षणा भक्ति को अपनाती है अथवा प्रेम को अपनाती है। इस त्रिधा लीला के माध्यम से भी जितने सुंदर साथ हम जुड़े हुए हैं, अभी की ज़ूम मीटिंग में मैं देख रहा हूँ 206 सुंदर साथ जुड़े हैं, थोड़ी ऊपर संख्या हो सकती है, हो सकता है यूट्यूब के माध्यम से, फेसबुक के माध्यम से और ज्यादा लोग भी जुड़े हों, देख रहे हैं।
जो जीव सृष्टि है उसको प्रेम के विषय में कितनी ही बातें बताई जाए, वो प्रेम की बात को भी ज्ञान के रूप में लेगी, व्याख्या के रूप में लेगी कि कितने अच्छी तरह के तरीके से व्याख्या की गई है, उतना तक तो ले सकती है, लेकिन उतना सुनने के बाद भी वो कर्मकांड के तरफ ही बढ़ेगी। ईश्वरीय सृष्टि ज्ञान की बातों को सुनेगी, ग्रहण करेगी और उसका आकर्षण भी ज्ञान के प्रति ही होगा। हृदय में ऐसा नहीं है कि प्रेम बिल्कुल भी नहीं होता, प्रेम तो चेतना का स्वाभाविक गुण है, लेकिन जहां मैं बात कर रहा हूं तुलनात्मक रूप से जीव, ईश्वरी और ब्रह्म में, तो ईश्वरीय सृष्टि में ज्ञान की प्रधानता होती है और कुछ हद तक थोड़ा बहुत प्रेम की भी सुगंधी होती है, लेकिन ब्रह्मात्मा की रहनी है प्रेम लक्षणा भक्ति। भले ही व्याख्या की शैली चाहे कैसी भी रही हो, ज्ञान किसी दूसरे को बता पाने का तरीका हो या ना हो, लेकिन ब्रह्मात्मा राज्य की वाणी को समझेगी, वाणी के भाव को समझेगी और उस भाव को भाव से हृदय में ग्रहण करेगी। अब ये हमें तय करना है कि हमें किसको पकड़ना है। और ब्रह्मात्मा की रहनी तो अभी जैसे आपने त्रिधा लीला को सुना तो ब्रज लीला की घटनाएं सुनी होंगी कि किस तरह से गोपियों का प्रेम था। बीतक में भी अभी कुछ दिन में हम बीतक भी सुनेंगे, वैसे तो हर वर्ष सुनते हैं। दीप बंदर के प्रसंग में श्री जी जयराम भाई कंसारा को कैसा क्या कहते हैं कि कैसा प्रेम ब्रज में तुमसे करते श्रीराज, कि ब्रजमंडल में Rajji तुमसे कैसा प्रेम करते थे और तुम भी माया के सारे कार्य करते हुए कैसा प्रेम करते थे। वो प्रेम रहा ब्रजमंडल में, वो श्री Krishna जी आकर्षण के केंद्र बिंदु रहे, माया के सारे काम करते हुए भी केंद्र में Krishna जी थे। इसीलिए उन गोपियों को ब्रज से रास में जाने में कोई कठिनाई नहीं हुई। ये जागनी का ब्रह्मांड है। हम जागनी रास की बात बारंबार करते हैं। सेवा पूजा में भी कहते हैं कि श्री ठकुरानी जी साथ सकल मिल जागनी रास खिलाए। शरद पूर्णिमा में हम पन्ना जी जाते हैं तब भी जागनी रास की चर्चाएं सुनते हैं, लेकिन जागनी रास की अधिकारिणी हम ब्रह्म सृष्टियां कैसे बनेंगी? ब्रज की लीला में जैसा प्रेम था वही प्रेम यदि आज भी आए, और वो प्रेम धामधनी श्री राज्य की कृपा से आप सभी सुंदर साथ करके दिखा रहे हैं। मैं किसी की व्यक्तिगत प्रशंसा के लिए ये बात नहीं कह रहा हूं, पर मुझे ये कहने का मन इसीलिए कर रहा है क्योंकि जिन जिन सुंदर साथ ने श्री Prannath जी वाणी के ज़ूम मीटिंग में, यूट्यूब में, व्हाट्सएप, फेसबुक इत्यादि में सेवा दी है, सभी गृहस्थ में रहने वाले हैं, ब्रजमंडल की तरह ही सभी सुंदर साथ अपने अपने परिवार में रहते हैं। एकाध सुंदर साथ होंगे जिन्होंने रिटायरमेंट ली होगी, बाकी सभी लोग, और रिटायरमेंट लेने वाले लोगों के पास भी घर का कुछ ना कुछ तो काम होता ही है। तो माया के अपने काम को करते हुए समय निकाल करके सेवा यदि आप कर पा रहे हैं तो राज्य की कृपा से आप।
आई थिंक इंटरनेट का कोई इशू हुआ होगा जरूर, पर हम सब सुंदर साथ जी के लिए बहुत सुंदर शुभकामनाएं। सेवा भावी सुंदर साथ जिन्होंने इतनी मेहनत की, टीम्स में बैठ बैठ के सुंदर साथ जी आसान नहीं होता, माया में से समय निकाल निकाल के हफ्ते में तीन तीन बार सुबह की मीटिंग तो ज्वाइन करनी है और हफ्ते में तीन तीन बार चार चार बार शाम को अपनी मीटिंग्स में बैठकर धामधनी की चर्चा करना कोई आसान नहीं होता। आइए इन सेवाओं के बारे में जानते हैं हमारे प्रवीण भाई जी से। प्रणाम जी प्रवीण भाई जी, प्रणाम
प्रणाम जी, प्रणाम जी, प्रणाम जी। आज के Prannath जी वाणी केंद्र में केंद्र केंद्र से ई बुक सेवा में उपस्थित हमारे आदरणीय परम पूज्य श्री प्रवीण बत्रा जी, अशोक जी के चरणों में कोटि कोटि प्रणाम जी। और आनंद सहर्षित होते हुए ई बुक जो आज विमोचन किया, इसके सब सुंदर साथ यूट्यूब जूम में बैठे हुए सभी प्राणादर सुंदर साथ के चरणों में और सोनिया दीदी के चरणों में भी कोटि कोटि प्रणाम जी। Prannath जी मंदिर में ब्रह्म ज्ञान को सुंदर साथ तक पहुंचाने के लिए रात दिन अथाक सेवा करने वाले हमारे अनमोल सुंदर साथ के चरणों में भी कोटि कोटि नमन। अभी Prannath जी जो ज्ञान केंद्र से हमारे जो अलग अलग सेवाएं हर रोज हो रही है, इसके लिए हमने सभी सुंदर साथ की जो मेहनत की है इसके लिए आप आभार प्रकट करने जा रहे हैं। तो इसमें पहली सेवा थी पेंटिंग सेवा। जो पेंटिंग सेवा में क्या था कि सब बच्चे, छोटे छोटे बच्चे पेंटिंग्स बना के भेजते थे और उसका पेंटिंग्स का हैंडलिंग कमलेश भाई और शिल्पा जी जुनेजा दोनों कर रहे हैं। जो पेंटिंग इतनी अच्छी बन के आती थी बच्चों के द्वारा, तो जब हम यू क्विज या गूगल क्विज कहीं भी जो वहाँ रखते थे, जो सुंदर साथ को अच्छी तरह से उसका लाभ मिलता था। तो हमारे छोटे छोटे बच्चों ने वाणी के प्रसंग आधारित चित्र पहली बनाकर सुंदर चित्र भेजे हैं, जिसको हमने गूगल क्विज और अन्य जगह रखा है, जहां से सुंदर साथ को बहुत आनंद मिला रहा मिल रहा है। ऐसे तेजस्वी तारलाओं की अमूल्य सेवा के लिए मैं शब्दातीत हूँ।
दूसरी सेवा है थंबनेल थंबनेल सेवा। जो हमारी सुबह में जो थंबनेल सेवा होती है, इसमें बीतक के लिए हमारे गुप्त सेवादार सुंदर साथ कर रहे हैं। सिंधी के लिए विजय भाई जी है, मीठी बतिया के लिए हेमंत भाई पटेल जी और वाणी भाव के लिए कार्तिक जी कर रहे हैं। तो ये हमारी थंबनेल सेवा जब सुबह में वाणी चर्चा चालू होती है, इससे पहले सभी आ जाती है और ये निरंतर आ रही है। तो थंबनेल बनाने वाले गुप्त सेवादार ने सबसे जब से सेवा देनी चालू की तब से जूम मीटिंग की चर्चा में चार चार लग गए हैं। कभी हमने सोचा नहीं था कि प्रसंग के अनुरूप फोटो बोलने लगता है, ये हम सबने पहली बार देखा। आप ये सेवा कर रहे हो, ये तो इनक्रेडिबल सेवा है जो राज्य की मेहर के बिना संभव नहीं है। मैं तो गुप्त सुंदर साथ विजय भाई, हेमंत भाई पटेल जी, कार्तिक जी के चरणों में कितना प्रणाम करूं ये कम है। सोनिया जी का मिशन जागो और जगाओ में आपकी सेवा नहीं होती तो ये कार्य अधूरा रहता। आपके ऊपर धनी जी खूब मेहर बरसाए और शक्ति प्रदान करे कि नित्य दिन नए संकल्प सिद्ध करे। आपके आने के बाद श्री Prannath जी वाणी के ज्ञान मंदिर हीरे की तरह चमक रहा है। तीसरी सेवा थी चौपाई डेकोरेशन। सुबह में जब चलती है तब चौकाई चौपाई भी आती है, तो चौपाई के जो डेकोरेट करते हैं वो भी सुंदर साथ नीलम पटेल जी, हेमंत पटेल जी, दीप्ति जी निरंतर सुबह चर्चा की चौपाई को डेकोरेट करके सुंदर सेवा प्रदान कर रहे हैं। इसके लिए आप सभी के चरणों में प्रणाम जी। चौथी सेवा है सुप्रभात, सुप्रभात जी के द्वारा सुप्रभात में वाणी गायन की सेवा। सुबह में वाणी गायन के लिए सुंदर साथ को मैसेज करना और प्रोत्साहित करके सुंदर मीठा वाणी गायन की लज्जत दिलवाने के लिए हमारी प्यारी सखी सुप्रभा जी अरोरा जी इस उम्र में भी जो सेवा कर रही है लाजवाब कार्य है। इनके चरणों में और हर रोज वाणी गायन गाने आने वाले सभी सुंदर साथ जी के सेवा के लिए कोटि कोटि प्रणाम जी। पांचवी सेवा युवा सुंदर साथ बाल केंद्र, एक छोटा बा, बाल केंद्र खोला हुआ तो युवा सुंदर साथ इसमें वाणी गायन, Taartam मंत्र, सेवा गानी गाकर सब सुंदर साथ को जगाते हैं। ये अति सुंदर कार्य कर रहे हैं, उसके चरणों में भी कोटि कोटि प्रणाम जी। छठी सेवा है गूगल क्विज, जो हमारी रूबी जी और कमलेश भाई हैंडल कर रहे हैं। गूगल क्विज बनाने के लिए बहन रूबी जी और कमलेश भाई सतत अग्रशील रहकर हर सप्ताह सेवा कर रहे हैं। इसके चरणों में भी कोटि कोटि प्रणाम जी। सातवीं सेवा है शेयरिंग सेवा। शेयरिंग सेवा में क्या है कि हमारे स्फूर्तिले जोश से भरे हुए सेवादार सुंदर साथ हर रोज फेसबुक, यूट्यूब, टेलीग्राम और इंस्टाग्राम में सब वीडियो शेयर कर रहे हैं, जिससे देश विदेश के सुंदर साथ पढ़ के सुन के जीवन में बदलाव महसूस करते हैं। ये सेवादार सुंदर साथ कमलेश भाई, प्रवीण भाई, आशिमा तनेजा जी, शीतल भंडेरी जी, प्रफुल्लाबेन भंडेरी जी, ज्योति सिंह जी, राधिका चौरसिया जी, किंजल सिंगला जी, मुकेश त्यागी जी, सुरेश गोहिल जी, शांताबेन जैन जी, सबके चरणों में शत शत प्रणाम जी, क्योंकि ये सेवा निरंतर वो लोग कर रहे हैं और बिल्कुल विदाउट रिमाइंडर कुछ भी बोलना नहीं पड़ता है, अपने आप वो कर देते हैं और हो गया तो कंफर्म भी कर देते हैं ज़ूम के अंदर की डन जी डन जी करके सेवा को सबको बता देते हैं। आठवीं सेवा है मीठी बतिया। जो मीठी बतिया है वो शांता जी जैन जी और शीतल भंडेरी जी, जो मीठी बतिया के लिए देश विदेश के सुंदर साथ को फोन कांटेक्ट करके अपनी जीवनी निजानंद संप्रदाय में कैसे जुड़ी और लौकिक और अलौकिक अनुभव शेयर करते हैं, जो बाकी सुंदर साथ के लिए प्रेरणादायी होती है। ये अनुभव बहुत ही सुंदर साथ ने सहारा है और खूब पसंद कर रहे हैं। इस अमूल्य कार्य के लिए सेवादार के चरणों में प्रेम प्रणाम जी। नवमी सेवा है वाणी भाव रखने के लिए सुंदर साथ को शहर गांव में कांटेक्ट करके हमारे पॉइंट ऑफ कांटेक्ट पीओसी सेवा साथ सुंदर साथ निरंतर सेवा कर रहे, जिससे देश विदेश के सुंदर साथ को बोलने का मौका मिल रहा है और उसकी वाणी की तरंग से सब सुंदर साथ को नया अनुभव महसूस महसूस होता है। ऐसी सेवा करने वाले मेरे अनमोल सेवा सुंदर साथ के चरणों में कोटि कोटि प्रणाम जी। सेवादार सुंदर साथ पीओसी के नाम इस प्रकार है। हिम्मतनगर से प्रवीण भाई एंड कमलेश भाई, अहमदाबाद से पारेन भाई पटेल, आनंद से वसंत भाई, सूरत से प्रफुल्लाबेन भंडेरी जी, गोधरा से सुरेश भाई गोहिल जी, दाहोद से राधाबेन राठौर जी, जामनगर से जयश्रीबेन अटारा जी, जयपुर से शिल्पा जी जुनेजा एंड चांद कमल चौक जी, गुरुग्राम से अनीता मलिक जी, आसाम से सुनीता सिंघल जी, बड़ौदा कन्या गुरुकुल से किरण माता जी और कैलाश माता जी, सरसावा ज्ञानपीठ से आचार्य अशोक जी, पंजाब से अंजू सेठी जी और आशा महान जी, नोएडा से सीमा खुराना जी, गाजियाबाद से आयुषी त्यागी जी, सहारनपुर से राजबाला जी, यूएसए से डॉक्टर कनुभाई जी, विविध भारती जो वीवीबी वो जो शांता जी, नेपाल से विदुर भैया और शकुंतला थपलिया जी, मुंबई से कावेरी जी, बेंगलोर से ज्योति जी और ओवरऑल कोऑर्डिनेटर इसका जो कर रहे हो शिल्पा जी, शांता जी और प्रवीण भाई। टाइपिंग सेवा के लिए हिंदी में जो कर रहे हो ईशा आस्थाना जी, देवेंद्र प्रसाद जी, मुकेश त्यागी जी, दीक्षा शर्मा जी, सुरेश भाई जी, संजीव भाई जी। गुजराती में टाइप करने के लिए संजीव भाई जी और नेपाली में टाइप करने के लिए स्नेहा न्यूपाने जी, गुप्त सुंदर साथ जी भी। इंग्लिश में टाइप करने के लिए स्तुति शाह जी, प्राची गांधी जी, हेमंत पटेल जी।
ये सब सुंदर साथ रात दिन निरंतर टाइपिंग की सेवा कर रही। कोई भी टाइपिंग सेवा करना है, त्रिधा लीला की करनी है, कुछ आगे और भी आएगी उसकी भी टाइपिंग करने की, वो सब सेवा अंदर प्रोसेस में। तो ये रात दिन जो मेहनत कर रहे, हिंदी, गुजराती, नेपाली, इंग्लिश में टाइपिंग सेवा कर रहे, ऐसे हमारे अग्रणी सेवादार सुंदर साथ के चरणों में कोटि कोटि प्रणाम जी। दूसरा है टाइपिंग प्रूफ रीडिंग, तो उसमें भी हिंदी में कमलेश भाई, गुजराती में भी कमलेश भाई, नेपाली में भी इंद्रावती जी, इंग्लिश में स्तुति शाह, प्राची गांधी, हेमंत भाई पटेल जी, अंगना जुनेजा जी, और नेपाली में भी एक गुप्त सुंदर साथ ने भी प्रूफ रीडिंग के लिए। तो सभी सुंदर साथ के चरणों में कोटि कोटि प्रणाम जी, जो सेवा निरंतर कर रहे हैं और सेवा सामने से मांग रहे हो, हम बोलने की भी जरूरत नहीं पड़ रही है। ग्यारहवीं सेवा चल रही है रील सेवा, जिसमें मुकेश त्यागी जी, कावेरी जी पटेल, नीना भुचाल जी, ये सुंदर साथ हर रोज छोटे छोटे वाणी चर्चा के रील्स बना के पोस्ट करते हैं। ये उत्तम सेवा के लिए कोटि कोटि नमन। आत्मिक रिमाइंडर जो शिल्पा जुनेजा जी और शांता जैन जी सुंदर साथ के सुंदर रिमाइंडर मंगवा कर पोस्ट करते हैं, इस सेवा के लिए भी कोटि कोटि नमन। यूट्यूब क्विज जो शांता जैन जी सुंदर प्रश्नावली बनाकर पोस्ट करती है, इसमें सुंदर साथ से भी प्रश्न भेजा जाता है और सुंदर तरीके से पोस्ट करते हैं। और ये भी पोस्ट ऑडियो वीडियो के साथ और एक छोटे बच्चों के टाइमिंग के वॉइस के साथ माध्यम से जो प्रसारित किया जाता है, उसका आनंद बहुत सुंदर साथ ले रहे हैं और उसको भी बहुत अच्छा आ, हो रहा कार्य हो रहा है, उसके लिए भी वो जो सेवा कर रहे हैं उसके चरणों में कोटि कोटि प्रणाम जी। आत्मिक नोटिस बोर्ड जो सोनिया दीदी की पोस्ट चौपाई कर रही है, उसका हिंदी भावार्थ किरण खुराना जी हर रोज पोस्ट करती है, उसकी उम्दा सेवा के लिए शत प्रणाम जी। पंद्रहवीं सेवा है कमलेश भाई पटेल जी, जो सहयोगिता जो पूरी जो जूम जूम की हमारी त्रिधालीला की सहयोगिता में डिजाइनिंग एग्जीक्यूशन की जिम्मेदारी लेकर पूर्ण तक सेवा प्रदान की, उसके लिए पूरे पूरे जूम परिवार और मेरी तरफ से कोटि कोटि नमन। सहयोगिता एक्टिंग के डायरेक्टर शांता जैन जी टीम के लिए जरूरी मूक अभिनय वीडियो अपनी गाइडेंस में सुंदर साथ से बनवा कर रखती है, इस सेवा के लिए शत शत नमन। बुझो तो जानो के लिए अग्रणी सेवादार मधु अरोड़ा जी ने सहयोगिता में भाग ना लेते हुए भी भेजा और जो सहयोगिता में भाग लेते हुए सुंदर साथ ने भी जो भेजा है बुझो तो जानो के लिए, तो सभी सुंदर साथ के लिए कोटि कोटि प्रणाम जी। आदरणीय सोनिया जी के मार्गदर्शन में प्रमुख सेवादार श्री कमलेश भाई जी, शांता बहन जी, शिल्पा जी, प्रभा जी की ये निरंतर सेवा के आज सुंदर साथ जूम की खिड़की से आत्मिक सुख और प्रेम की लज्जत ले रहे हैं। उनके बिना ये कार्य की चमक अधूरी रहती, इसके लिए उन सभी प्रमुख सेवादार सुंदर साथ के चरणों में कोटि कोटि प्रणाम जी।
हमारे प्रभु सुंदर साथ श्री दुष्यंत भाई, श्री श्रीनिवास जी हर रोज चर्चा के अंत में अपना भाव रखते हैं, जिससे सभी सुंदर साथ को प्रसन्नता महसूस होती है। ऐसे विनम्र साथ जी के चरणों में प्रणाम जी। अंत में हमारे आदरणीय सोनिया जी के विजन और मिशन को लेकर प्रोग्राम चला रही है, जैसे कि चितवणी, बीतक चर्चा, मीठी बतिया, वाणी भाव, गूगल क्विज, प्रश्नोत्तरी, आत्मिक रिमाइंडर, आत्मिक बोर्ड, बाल केंद्र, श्री Prannath जी वाणी साप्ताहिक प्रश्नोत्तरी जैसी अनेक सेवाएं निरंतर सुंदर साथ को मिल रही है, जिसे सुंदर साथ पूरे दिन आध्यात्मिक ज्ञान पाकर अपने मूल घर की तरफ चलने का प्रयास कर रहे हैं। आपने Prannath जी वाणी का स्थापन करके पूज्य राजन स्वामी जी के ब्रह्म वाणी की टीका लेकर गुह्य रहस्य को सरल उदाहरण के द्वारा समझाते हैं। इसके लिए आपके चरणों में शत शत प्रणाम जी। आपकी चर्चा में रसधारा बहती है, जिससे सुंदर साथ ब्रह्मवाणी के प्रति लोटपोट हो जाते हैं। मैं राज्य से अर्जी करता हूँ कि आपके मुख से अविरत ये कार्य चलता रहे और लंबी आयु प्रदान करे। पूज्य राजन स्वामी जी के ब्रह्मवाणी को अति सरल भावार्थ और अर्थ में लिखकर अलग अलग भाषा में प्रसारित किया है। इसका सौभाग्य सब सुंदर साथ को मिल रहा है। ये भगीरथ कार्य के लिए परम पूज्य राजन स्वामी जी के चरणों में कोटि कोटि प्रणाम। सब सुंदर साथ के चरणों में प्रणाम जी। आज के ये भव्य ऐतिहासिक प्रोग्राम जो हुआ है उसमें पधारे हुए उपस्थित सब सुंदर साथ के चरणों में डॉक्टर प्रवीण जी, डॉक्टर अरे सॉरी अशोक जी के चरणों में कोटि कोटि प्रणाम।
अशोक अशोक
प्रणाम जी, सुंदर साथ प्रणाम जी।
प्रणाम जी भाई, इस विस्तृत रिपोर्ट के लिए आपके चरणों में भी कोटान कोट प्रणाम। ये विजन महामती जी का विजन है, ये विजन हमारे स्वामी जी का विजन है, ये जागो और जगाओ का मिशन श्री राजन स्वामी जी के साथ हम, उन्होंने सुंदर साथ जी गोवर्धन उठा रखा है Prannath जी ने। हम तो ऐसे ही डंडी लेके वैसे ही शोभा प्राप्त कर रहे हैं कि चलो ग्वालो तुम भी डंडियां लेके खड़े हो जाओ, संभाल तो सब मैंने रखा है। तो आइए सुंदर साथ जी अब चलते हैं किरण माता जी के मुखारबिंद से वाणी चर्चा सुनने के लिए। हाँ जी, पांच सात मिनट जरूर किरण माता जी से आशीर्वचन लेते हैं। प्रणाम जी किरण आंटी, प्रणाम जी।
नाम जी सोनिया, आप सब सुंदर साथ के चरणों में मेरा कोटि कोटि प्रणाम। बहुत ही सुंदर प्रोग्राम, अति सुंदर, जो भी मोचन जिन किताबों का किया गया तो बहुत ही सुंदर, जो हमारे लिए बहुत ही हमेशा के लिए लाभदायक रहेंगी, क्योंकि बहुत से सुंदर साथ ने भाग तो लिया, लेकिन कुछ ऐसे सुंदर साथ भी होंगे जिन्होंने भाग नहीं लिया। उनके लिए ये किताब, जिनके लिए त्रिधा लीला समझना बहुत मुश्किल है, सब बहुत आसानी से समझ आएंगे। इसके लिए सभी प्राणा जी वाणी परिवार, सभी सुंदर साथ का बहुत बहुत प्यार, सबको प्यार, धन्यवाद मैं नहीं दूँ। और धन्यवाद क्यों दूँ, है ना, सबने बहुत अच्छा काम किया। और जो त्रिधा लीला आपने बहुत प्यारी सबको सिखा दी, जिसको समझने में सबको बहुत मुश्किल होती थी। मैंने सुंदर साथ के भाव भी सुने तो सब रो रो करके बता रहे थे कि कैसे हमें वो समझ में आने लगी। पर हमने अब उस त्रिधा लीला को सुंदर साथ जी अपने जीवन में भी उतारना है। जैसे हम ब्रिज में कैसे इंतजार करते थे सारा सारा दिन, जब वो जमुना तट पे जाते थे, गौएँ चराने चले जाते थे, हमारा दिन पूरा कैसे बीता था, रोते रोते बीता था सुंदर साथ जी। आज भी हमारा दिन वैसे ही बीतना चाहिए। जब हम उस तन की इंतजार करते थे जिस तन में अक्षरातीत लीला कर रहे थे, आज भी वो तन हमारे पास है, वो Rajji कहीं दूर नहीं है, हमारे शहर से भी नजदीक हैं। और हमें उनको विरहा में डूब डूब करके उनको पुकारना है। जैसे हम तब पुकारते थे, आज भी हमें पुकारना है। और Rajji हमें कैसे हमें प्यार देते थे, कैसे हमसे मीठी मीठी लीलाएं करते थे। और जब थोड़ा सा भी हम देखा ना Rajji ने, क्योंकि हमें ये भी दिखाना था, विरहा की लीला भी दिखाना थी। ग्यारह साल के बाद बावन दिन की जुदाई हुई और जैसे ही बंसरी बजी, हम कैसे अपने घर छोड़ करके कहाँ पहुंच गए थे, उस योग माया के ब्रह्मांड के अंदर, केवल ब्रह्म के अंदर। हमने इस संसार को क्या माना, गोपद बच्चा, गाय के बछड़े, बछड़ा जो होता है उसको जब चलता है तो जितना गड्ढा बन जाता है, ऐसे ही हमने इस संसार को, इस भव सागर को पार करके उस योग माया के ब्रह्मांड में पहुंच गई, जिसके लिए कहा सो सहीजे घर आइया जाको वेदे क्या अगम। जिसको Ved कहते हैं, नेति नेति कह करके वापस लौट आए, जहां वो उस भाव सागर को पार नहीं कर पाए, निराकार के मंडल को पार नहीं कर पाए, हमने कितने आसानी से उसको पार कर लिया। सुंदर साथ जी, उस समय हमने पार कर लिया और आज भी हमें पार करना है। कैसे पार करना है? चितवन के द्वारा, ध्यान के द्वारा। इस संसार को पार करना बहुत मुश्किल है। राज्य की जिस पर मेहर हो जाती है, हम सब सुंदर साथ पर राज्य की बहुत मेहर हो रही है। हमें सब कुछ पका पकाया धाम धनी ने दे दिया है और बस हमने उसके अनुसार चलना है। और इस भाव सागर को पार करके उस योग माया के ब्रह्मांड से हमने कहाँ जाना है? अपने धनी के चरण।
योग माया के ब्रह्मांड में जब हम पहुँचे तो धनी ने कितने उलाने दिए थे हमें, कैसे उथले वचन के, पर हमने क्या कहा था, क्या कहा था? आप हमारे हो, हम आपके हैं, वयम त्वम त्वम अस्माकम। और आज भी सुंदर साजी राजी हमारे हैं, हम राजी के हैं। राजी हमसे दूर नहीं है, राजी हमसे अलग नहीं है। और यही बात अगर आज हम अपने में सब सुंदर साथ लागू करें, हम सब सुंदर साथ क्या हैं, एक हैं, राजी के हैं, राजी हमारे हैं, तो हम सब में कोई भी भेद नहीं है, सब एक दिली में आ जाएँगे सुंदर साथ जी। हम सब मिल करके चलना है, कोई भी हम अलग नहीं है। जैसे जैसे हमारे अंदर प्रेम बढ़ेगा तो कितना राजी को सुख होगा। ज्यों ज्यों प्रीत होत है साथ में, त्यों त्यों होत वाही मोही को सुख। ज्यों ज्यों विरोध बढ़त है साथ में, त्यों त्यों होत वाही को दुख। वहाँ पर उल्हाने तो हमने योग माया के ब्रह्मांड में सुने, अब सुंदर साथ जी परम धाम में हमने जाना है, इस जागनी ब्रह्मांड में इस लीला को खेलना है हमने। यहाँ पर बैठ कर के सुख लेने हैं, जागनी के सुख। तभी तो कहा है अब जाग देखो सुख जागनी, ये सुख सुहागिन जोग, तीन लीला चौथे घर की चारों का जामे। हम ब्रिज का भी सुख सुंदर साथ जी ले रहे हैं यहाँ पर। कैसे आज हम सब सुंदर साथ जैसे ही टाइम होता है, जैसे तब बंसरी बजती थी, आज भी बंसरी बज रही है, उस बंसरी के अनुसार जैसे ही वाणी शुरू होती है, चाहे वो सिंधी की वाणी हो, चाहे बीतक हो, चाहे त्रिधा लीला हो, हम सुंदर साथ कैसे जोम के माध्यम से, चाहे कहीं और भी किसी भी माध्यम से, चाहे सागर सिंगार, कहीं भी टीका का जो स्वामी जी के द्वारा लिखा गया उसको सुनाया जाता है, तो हम सब सुंदर साथ कैसे पहुँच जाते हैं। क्या आज हम ब्रिज की लीला को नहीं दोहरा रहे? दोहरा रहे हैं सुंदर साथ जी। जैसे हमने, पर उसमें प्रेम था, भले ज्ञान नहीं था, पर प्रेम कितना था। और योग माया के ब्रह्मांड में ज्ञान तो था, ऐसा नहीं कि ज्ञान नहीं था, हमने प्रेम का विलास भी देखा। आज भी हमने परम धाम के उन अखंड सुखों को लेना है, उस सागर में डूबना है, उस सिंगार में डूबना है, धनी के एक एक अंगों की शोभा में डूबना है। जब असल में हम ऐसे सुख लेकर के हम अपने धनी के सामने जाएँगे, यहाँ पर जब चारों लीलाओं का सुख यहाँ पर ले लेंगे, धनी के चरणों में जाएँगे, तो हमें अपना मुख नीचा नहीं करना पड़ेगा सुंदर साथ जी। हम कहेंगे Rajji आपने तो हमें सेर सूत काटने के लिए कहा था, हम कितना सूत काट के लाए? सवा सेर सूत काट के लाए हैं। तो Rajji कितने खुश होंगे, कितना आनंदित होंगे। फिर Rajji जो हमें सुख देने आए हैं तो उन सुखों को तो लेना ही पड़ेगा हमें। उन सुखों को लिए बिना तो हम घर जा ही नहीं सकते। तो इन सुखों को लेने के लिए जैसे कि हमारे धनी ने हमें बताया है, फिर फिर सुरता साधिए धनी चित्त सुख चैन, इश्क आए पीछे बेर नहीं खुल जात निज नैन। जब हम बार बार इस स्वरूप को, इस शोभा को, अपने धनी के युग स्वरूप की शोभा को अपने धाम हृदय में बसाएंगे सुंदर साथ जी, तो हमारी आत्म जागृत होगी। हम अपने घर को देखेंगे, अपने प्रीतम को देखेंगे, अपने धनी के चरणों में पहुंचेंगे, अपने 25 पक्षों का सुख लेंगे, तो धनी भी खुश होंगे। धनी जो हमें देने के लिए आए हैं सुंदर साथ जी, वो हमें लेना है और लेकर के ही अपने घर जाना है। जब तक इन सुखों को हम नहीं लेंगे, कोई एक भी आत्म जागृत रहती है नहीं होती, तो हम अपने घर नहीं जा सकेंगे। इसीलिए ये ज़ूम के माध्यम से ये वाणी जो फैलाई जा रही है, Prannath जी वाणी का चैनल, मैं तो धामधनी से हमेशा यही प्रार्थना करूंगी कि हम सब सुंदर साथ सभी चैनलों के द्वारा, सबके द्वारा सब सुख लें, सब प्रेम करें। प्रेम सेवाएं पाँच सौ पार, ये वचन धनी के कहे निर्धार। प्रेम से सेवा करें, प्रेम की सेवा धनी के चरणों में पहुंचती है। जब धनी के चरणों में पहुंचेंगी तो हमारा दिल भी कोमल हो जाएगा, हम भी सबसे प्रेम करेंगे और अवश्य ही जो लेने आए हम लेंगे। इन्हीं शब्दों के साथ सुंदर साथ जी मैं अपने शब्दों को विराम देती हूँ। प्रणाम जी सुंदर साथ जी, प्रणाम जी।
प्रणाम जी। सुंदर साथ जी वडोदरा में कन्या गुरुकुल में सेवा करते हुए भी ज़ूम मीटिंग में अपनी सेवाएं प्रदान करती हुई हमारी प्यारी किरण माता जी के चरणों में हम सब की ओर से प्रणाम करती हूँ। प्रणाम जी। अभी दुष्यंत भैया हमारे उन सुंदर साथ के लिए कुछ कहना चाहते हैं जिनके कारण ये कार्यक्रम आज पॉसिबल हो पाया है। दुष्यंत भैया प्रणाम जी।
प्रणाम जी दीदी, प्रणाम जी सुंदर साथ जी। सुंदर साथ जी, हम सब जानते हैं हमें ये जो आनंद, सुख, चर्चा, वाणी, लज्जत ये जो मिल रही है, इसे देने वाले कौन है? हमारे प्रियतम अक्षरातीत धामधनी ही है। वो जिस भी, जिस वजूद को भी शोभा देते हैं, उन अंगनाओं की भी सिफत बहुत बड़ी है। वाणी में श्री जी फरमा रहे हैं, तुमको इश्क उपजावने करूँ सो अब उपाय, पूर चलाऊं प्रेम को जो याही में छाक छपाए। इश्क जिन विध उपजे मैं सोई देऊं जिनस, तब इश्क आया जानिए जब इन रंग लाग्यो रस। वाणी से स्पष्ट हुआ कि श्रीमती सोनिया जी के मुखारबिंद से विभिन्न प्रेममयी चर्चा और इनमें विभिन्न प्रसंगों में आने वाले सांकेतिक चित्र अर्थात थंबनेल जो प्रसंगों को जीवंत कर देते हैं, ये उपाय, ये जिनस मूल स्वरूप ने हम अंगनाओं में इश्क उपजाने और प्रेम के पूर्व बहाने के लिए ही किया है। ये अद्भुत, अकल्पनीय, उत्कृष्ट थंबनेल की अद्वितीय सेवा करने वाले हम सबके प्यारे सुंदर साथ जी श्री श्री मैं भी नहीं जानता, अज्ञात गुप्त सुंदर साथ जी के चरणों में जूम परिवार सुंदर साथ जी की ओर से अनंत आनंद देने के लिए कोटि कोटि प्रणाम जी। सुंदर साथ जी, श्री कृष्ण त्रिधा लीला ई बुक के इस अभूतपूर्व विमोचन में इन गुप्त सुंदर साथ जी का अथक और अवर्णनीय योगदान है। वे अपनी अनुपम सेवाओं के बाद भी अपना नाम गुप्त रखना चाहते हैं। तो इस प्रसंग में मैं पुरुष शरीर भाव से पृथक होकर अंगना भाव से अपने आत्म संबंधी सुंदर साथ पर अधिकार समझकर आज जूम परिवार की ओर से मनोहार मिश्रित उल्हाने के वचन प्रकट करना चाहती हूँ। एक प्रेम पाती गुप्त सखी के नाम। हे गुप्त सखी, याद करो कि खेल में आने से पहले कैसे हम एक दूजे के अंग से अंग लगाकर आत्मीयता एक दिले से बैठी थी और परस्पर खेल में जाकर जुदा न होने का वायदा कर रही थी। मीनो मीने करे होशियारियाँ, हक खेल दिखावे जुदागी, एक कहे दूजी को मुक्थे रहिए लपटाए अंग लागी। और सखी, ये भी याद कीजिए, कहा था, क्यों हम जुदे हो इसी, एक दूजी को छोड़े ना है। आपने भी वायदा किया था कि ना तो जुदा होंगे और ना ही एक दूसरे को छोड़ेंगे, लेकिन आपका यूँ हमसे पर्दे में रहना हमको जुदागी के समान ही लग रहा है। हे सखी, अपना नाम इसलिए तो छुपा रही हो कि कहीं नाम प्रशस्ति से मैं खुदी ना लग जाए, तो आप नाम की मैं खुदी को जीत कर कदाचित पिया को पहले पा तो लोगी, लेकिन क्या हम सबको पीछे छोड़कर धाम का अपना वायदा एक दूजी को छोड़े ना ही तोड़ दोगी?
जबकि धनी जी ने वाणी में कहा है, पौड़े भेले जागसी भेले, खेल देखा सबो एक। जब हम सबको एक साथ ही मूल तन में जागना है तो अपनी सखियों से ये पर्दा क्यों? हे सखी, इस खेल में हमारे पृथक वजूद का आधार, हमारा अंतस्करण, मन, चित, बुद्धि और अहम अर्थात मैं ही है। क्या हम मैं से पूर्ण रूप से छुटकारा पा सकते हैं? यदि आप नाम प्रशंसा आदि की मैं को कदाचित धनी की मैं से मिटा भी दो, फिर भी मैं से छुटकारा पाना असंभव है। क्योंकि चौपाई में देखते हैं, मैं दुनी की, मैं दुनी की थी सो मर गई, इन मैं को मारिया मैं। हमने राज्य की मैं से इस दुनी को मैं तो मा, को मार सकते हैं। मैं दुनी की थी सो मर गई, इन मैं को मारिया मैं, अब ए मैं कैसे मरे जो आई है खसम से। जो राज्य का अहमेव जाग्या धाम का वो मैं आएगी, वो भला कैसे मरेगी? नहीं मिट सकती है। हे गुप्त सखी, इस विषय में वाणी में इंद्रावती जी की आत्म कहती है, जो मैं मारत आपको तो आवत कौन कदम। अर्थात यदि मैं शरीर और संसार से संबंधित जीव की मैं के साथ साथ आत्मा की मैं को भी समाप्त कर देती तो आपके चरणों में भला कौन आता। इसलिए हे सखी, इन मैं के आने न आने की जटिलताओं को छोड़कर हमें कहना है, जो जानो त्यों करो धनी तुम्हारी मैं। अरे सुंदर साथ जी, ये तो मैं फिर से आ गई, अब क्या करें? तो अंतिम हथियार बचा है कि मैं चल आई कदमों, ऐसा दिया बल तुम, इन विध मैं मरत ना कछु बिना खसम। अर्थात धनी आपके दिए बल से मैं इस संसार को छोड़कर आपके चरणों में आ सकी, इस प्रकार से संसार की मैं समाप्त होती है। हे धामधनी, आपके बिना तो यहाँ कुछ है ही नहीं। हे सखी, तो फिर हमें क्या डरना, हमारे प्रियतम ही हमारी रक्षा मैं से करने वाले हैं। तो फिर आओ चले इस पर्दे को हटाकर गढ़े की रामत की तरह एक दूसरे के हाथ में हाथ डाले अपने प्रियतम की ओर एक दिली और प्रेम के श्रृंगार से सजकर। हे प्यारी सखी, आपके दीदार और वचनों की प्रतीक्षा में हम सब जूम परिवार आपके चरणों में प्रेम प्रणाम करता है और इस पर्दे को हटने का इंतजार करता है। प्रेम प्रणाम जी सुंदर साथ जी।
प्रणाम जी सुंदर साथ जी, आपकी आ, आपके लिए सूचना के लिए मैं ये जरूर बताना चाहूंगी कि आज वो सुंदर साथ हमारे साथ हैं जिन्होंने इतनी मेहनत की है कि लास्ट दो महीने से वो लगे हुए हैं ये पूरी एक मिनी वेबसाइट जैसा तैयार करने में कि हमें सरलता से ये सारे सर्टिफिकेट्स, एक एक सर्टिफिकेट अपने हाथों से डिजाइन किया है। और ये जो थंबनेल्स आप अभी देख रहे थे ना, एक एक थंबनेल में पूरी ब्रज समाधियां करते हैं, पूरे श्री जी के बीतक का प्रसंग, चाहे आप बीतक ना भी सुने तो एक चित्र देखकर समझ सकते हैं कि श्री जी कहाँ से कहाँ जा रहे हैं, आज के प्रसंग में कौन सी चौपाई प्रमुख है, और पूरे का पूरा शहर बसाना यदि एक चित्र में सीखना हो तो हमारे इन सुंदर साथ की प्रेरणा से हम सीख सकते हैं। धाम धनी की बहुत मेहर, विशेष मेहर उनके ऊपर बरस रही है। और केवल मैं ये जरूर बताना चाहूंगी, गुजरात के सुंदर साथ हैं, हमारे साथ हैं, वो गुप्त रहना चाहते हैं, पर हमारे दिलों में हमेशा आपकी इस सेवाओं के लिए खूब खूब प्यार उमड़ता रहता है। सुंदर साथ जी, आपके चरणों में प्रणाम प्रणाम प्रणाम, नतमस्तक हैं हम, क्योंकि केवल तीस साल की आयु में एक साल, एक वर्ष उनकी शादी को हुआ है सिर्फ, और पूरा दिन सेवा में स्वयं को झोंक देना, जैसे कि स्वामी जी ने कहा गृहस्थी में सन्यासी हो जाना, इस प्रकार के वो सुंदर साथ। आइए सुंदर साथ जी, सब मिलकर ऐसे सुंदर साथ की सेवाओं से हम भी सीखें और हम भी ऐसी ही सेवाओं में आगे बढ़ें जिस प्रकार हमारे ये सुंदर साथ बढ़ रहे हैं। और हमारे सेवा भावी सभी सुंदर साथ ने इसको संभव कर दिखाया, जो एक छोटे से, क्या है सुंदर साथ जी, एक जरा सा छोटा सा ज़ूम चैनल, कुछ भी नहीं है, एक बूंद भी नहीं है, पर एक किताब बनकर बाहर आई। तो ये आप सब सुंदर साथ का प्यार, लिखने वाले और बाकी सभी सुंदर साथ की सेवाओं का परिणाम। सबके चरणों में कोटान कोट प्रणाम। स्वामी जी के चरणों में जितने प्रणाम किए जाएं, जिन्होंने गहराई में जा जा कर अपना जीवन होम करके कितने घंटे की नींद लेकर एक छोटे से कमरे में, उनको कोई एसी की परवाह नहीं है। जो हम श्री बीतक साहब में पढ़ते हैं कि चार जोड़ी, चार जोड़ी कपड़े में सुंदर साथ जी, ये हमारे सतगुरु हो सकते हैं जो इतनी मेहनत हमारे लिए कर रहे हैं। और आज सुंदर साथ जब उनके द्वारा किए हुए टीका के एक एक शब्द में डूबता है तो हार्दिक प्रसन्नता होती है कि उनकी मेहनत, उनकी मेहनत सफल हो रही है। और जो मिशन सतगुरु लेकर चले हैं, उन, उस मिशन पर अब सुंदर साथ चलना शुरू हो चुका है। ये देखकर बहुत प्रसन्नता मेरे सतगुरु के हृदय को प्राप्त होगी, होती होगी। तरहटी में बैठे महामती जी के हृदय को जरूर प्राप्त होगी, होती होगी। बोलो श्री Prannath प्यारे की जय, बोलो श्री सतगुरु महाराज की जय। इस प्रोसेस में यदि कोई भी गलती हुई हो, किसी भी सुंदर साथ का इतना सा भी हृदय टूटा हो, एक सुंदर साथ का हृदय तोड़ना एक मंदिर तोड़ने से कम नहीं है, क्योंकि सुंदर साथ के हृदय को अर्श कहा गया है सुंदर साथ जी। इसलिए किसी के हृदय को इतनी सी भी ठेस लगी हो, मैं आप सब सुंदर साथ से हृदय से क्षमा चाहती हूँ। यदि किसी का नाम रह गया हो, यदि सर्टिफिकेट में, सर्टिफिकेट तो हम देने के लायक ही नहीं है, आभार दे सकते हैं बस। यदि आभार में आपका नाम रह गया हो या नाम के स्पेलिंग में कोई कमी रह गई हो, जरूर बिना झिझके कांटेक्ट कीजिएगा। यदि किसी की सेवा में नाम रह गया हो तो आप सेवा के पत्र में, सेवा आभार पत्र में भी जरूर इन्फॉर्म कीजिएगा। प्रणाम जी सुंदर साथ जी, प्रणाम जी, चरणों में कोटि कोटि प्रणाम जी। और इसी के साथ समय पर आज का हमारा कार्यक्रम समाप्त होता है। आइए मिलकर जयकारा लगाते हैं। अशोक जी हमारे पास पांच मिनट अभी भी हैं। अशोक जी का नेट बीच में चला गया था, यदि अशोक जी हैं तो आप ही कार्यक्रम का समापन कीजिए भाई। प्रणाम जी, यदि आप हैं जी। मुझे लगता है वो शायद, हाँ जी, शायद कहीं ना कहीं व्यस्त होंगे क्योंकि बहुत कार्य होते हैं श्री Prannath ज्ञानपीठ सरसावा में। आइए हम सब मिलकर जयकारा जय घोष करेंगे, डिमडिम घोष करेंगे श्री Prannath जी की वाणी को। जो जो हमने प्राप्त किया अपने आसपास के ब्रह्मांड को अवश्य बांटेंगे। This is beginning of गोष्ठी, it's not end of गोष्ठी, क्योंकि हमारी गोष्ठी अभी मंडे ट्यूसडे वेडनेसडे चलने वाली है सुंदर साथ जी। आज तो केवल सरप्राइज रिवील करने का दिन था, हमारे सुंदर साथ की परफॉर्मेंसेस तो अभी बाकी हैं। चलिए सभी अनम्यूट करके मिलके जयकारा लगाते हैं। श्री Prannath प्यारी की, गुरु महाराज की
जय,
जय हो,
धाम की,
जय
सुंदर साथ की।
जय हो।
राम जी, राम जी, डॉक्टर
राम जी, प्रणाम जी,
सभी सुंदर साथ जी के चरणों में
जी, प्रणाम
प्रणाम जी, प्रणाम जी, सुंदर साथ जी, प्रणाम जी, प्रणाम जी,
जी,
प्रणाम जी, प्रणाम जी।
जी प्रवीण भाई जी।
प्रणाम।